Okay students, let's do the let's do exercise 9.1 seventh class का 9.1 का हम फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं। ओके, इसमें क्या है, rational no. के बीच में पांच परिमेय संख्याएं निकालें, फाइव rational no. गिवन है आपके पास। पहला क्वेश्चन क्या बता रहा है, ध्यान से देखो। जैसे फर्स्ट का फर्स्ट है माइनस वन और ज़ीरो, ओके ये है। इसके बीच में आपको पांच और rational no. निकालने हैं, परिमेय संख्या है। पहले तो ये कि क्या माइनस एक परिमेय संख्या है, वो तो पी बट्टा क्यू के रूप में है, तो यहाँ बट्टे में क्या है, कुछ नहीं का मतलब एक, माइनस एक अपॉन एक, इसका मतलब इसके नीचे कुछ भी नहीं था माइनस वन के नीचे तो वन है, तो ये पी बटा क्यू के रूप में लिखी जा रही है। ठीक है, पी की जगह माइनस वन है, क्यू की जगह वन है। तो कंडीशन क्या है, पी बटा क्यू के रूप में लिखें और क्यू की जगह ज़ीरो ना हो। इज नॉट इक्वल, इक्वल का निशान ऐसे लगाया और ऐसे काट दिया, this is is not equal, Q zero के बराबर नहीं है। ओके, तो ये परिमेय संख्या, ऐसे ज़ीरो के नीचे कुछ नहीं का मतलब कितना है, वन, तो ये भी पी बटा क्यू के रूप में लिखी जा रही है और इस क्यू की जगह एक है ना कि ज़ीरो है। क्लियर, तो इसलिए ये परिमेय संख्या है। तो यहाँ आपको कंफ्यूज नहीं होना। ओके, अब हम क्वेश्चन इसको सॉल्व करते हैं। माइनस वन और ज़ीरो के बीच में पांच परिमेय संख्याएं निकालनी हमको, फाइव rational no. अब देखो माइनस वन है, इसको अगर हम वन अपॉन वन से मल्टीप्लाई करें तो क्या आएगा, minus one upon one. One upon one का मतलब वन ही होता है, कोई फ़र्क नहीं होता, माइनस वन ही रहता है। ठीक है, और जब हम इसको टू अपॉन टू से मल्टीप्लाई करें वो भी काट के वन ही रहता है, तो कोई फ़र्क नहीं है। तो आप ये भी कर सकते हो। Okay, you can do two upon two, तो ये हो जाएगा माइनस टू अपॉन टू। इस तरह से आप इसको इंटू थ्री अपॉन थ्री भी कर सकते हैं, फोर अपॉन फोर भी कर सकते हैं, फाइव अपॉन फाइव भी कर सकते हैं। जैसे minus one multiplied by five upon five, कोई क्वेश्चन आए इसमें तो माइनस फाइव अपॉन फाइव, तो इसको जब काटोगे तो माइनस वन रहता है, सेम रहता है, तो कोई फ़र्क नहीं है। आप इसको कर सकते हो into six upon six, seven upon seven, eight upon eight. Okay, ऐसे ही इसी तरह से आप कर सकते हो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो को जो ज़ीरो दे रखा है, यहाँ पे दूसरी वैल्यू ज़ीरो दे रखी है। ये आपको समझाने के लिए बेसिक बताया जा रहा है। इसमें पहले जो इसी क्वेश्चन में ध्यान से समझना है, जैसे ज़ीरो है, ज़ीरो को आप मल्टीप्लाई कर सकते हो वन अपॉन वन, ज़ीरो को चाहे किसी से मल्टीप्लाई करो तो ज़ीरो ही रहता है, तो zero upon one. Five upon five से मल्टीप्लाई करो तो ज़ीरो अपॉन ज़ीरो, ज़ीरो ही रहेगा, ठीक है, ये वन नहीं ज़ीरो, ज़ीरो ही रहेगा। ये किसी भी चीज़ से ज़ीरो करो, ये काट के वन, ये ज़ीरो ही रहता है, तो इसको भी हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो इसको हम लिख सकते हैं ज़ीरो अपॉन फाइव। क्या लिख सकते हैं? Zero upon zero upon five, zero into six upon six, इसको six into zero, zero upon six. तो जब ये इसको डिवाइड करेंगे सिक्स से तो ये ज़ीरो ही रहता है, समझ आया? ठीक है, तो ज़ीरो ज़ीरो ही रहता। तो हम किसी भी अंक को, चाहे वन है, टू है, थ्री है, फोर है, उसको two upon two, three upon three, four upon four किसी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसमें माइनस वन और ज़ीरो है, समान हर वाली तुल्य परिमेय संख्या, समान हर वाली का मतलब माइनस वन, तो इसको हमने बना दिया, क्या किया इसको हमने माइनस वन, फाइव निकालने तो हम सिक्स अपॉन सिक्स कर देते हैं। तो जब इसको किया मल्टीप्लाई तो ऊपर वाले आपस में सिक्स अपॉन सिक्स से किया, जैसे अभी बताया था उस तरह से अपॉन सिक्स, तो ये माइनस एक गुणा छः, माइनस गुणा यहाँ छः के आगे कोई निशान नहीं है, प्लस है, तो माइनस इंटू प्लस होता है माइनस सिक्स वन ज़ा सिक्स, छः बटा छः, ठीक है। और ऐसे ही ज़ीरो को आप लिखोगे zero is equal to zero into zero upon six, six upon six, ठीक है। जिससे इसको किया उसी से आपको दूसरी वैल्यू को भी करना पड़ेगा, जिसे फर्स्ट को किया उसी से ही दूसरी को भी करना है, क्योंकि हमारे पास यहाँ पे सेम आना चाहिए दोनों, सिक्स सिक्स है तो सिक्स सिक्स ही आना चाहिए। Six into zero zero upon six, clear. तो ये आ गया माइनस सिक्स अपॉन सिक्स और ज़ीरो अपॉन सिक्स। तो माइनस सिक्स अपॉन सिक्स और zero upon and zero upon six के बीच के बीच पूर-, पूर्णांक कौन से आएंगे? Minus five upon six, minus four upon six, minus three upon six, minus two upon six, minus one upon six, okay.
ठीक है, इस तरह से आ रहे हैं। तो इन दो के बीच में, ओके, तो माइनस फाइव अपॉन सिक्स इससे छोटा होता है, माइनस थ्री अपॉन सिक्स से छोटा माइनस फोर होगा, ये इससे लेस होगा, ये इससे लेस होगा, तो ये इसके बीच में होती है, ठीक है। और हम लेस देन और इक्वल कैसे लिखते हैं, लेस और इक्वल को हम कैसे दर्शाते हैं, जैसे माइनस सिक्स अपॉन सिक्स है, ये लेस देन है माइनस फाइव अपॉन सिक्स से, जो लेस देन है ये वाला निशान माइनस फोर अपॉन सिक्स, ये लेस देन है माइनस थ्री अपॉन सिक्स। तो इस तरह से आपको ये क्वेश्चंस करने हैं और इनके बीच में परिमेय संख्याएं ऐसे निकलेगी। ऐसे इसका सेकंड क्वेश्चन है, अगर हम इसकी सेकंड में जाएं वो भी सेम है, तो ये आपको करना है सेकंड। अगर नहीं आ-, नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में बता दें, तब आपको समझाया जाएगा। अब आप थर्ड क्वेश्चन करें, माइनस फोर अपॉन फाइव और माइनस टू अपॉन थ्री, इसमें भी पांच परिमेय संख्याएं निकालनी। You have to find out the five rational numbers between these two numbers. इन दो नंबर के बीच में आपको पांच परिमेय संख्याएं निकालनी है, फाइव rational नंबर्स। ओके, तो आप इसको भी ऐसे ही करेंगे, ठीक है। हर को समान करना है हमने। अब जैसे माइनस चार बटा पाँच है तो इसको आप लिख सकते हो माइनस चार बटा पाँच गुणा एक। बताया था ना आपको, जब एक से मल्टीप्लाई करें तो ये सेम रहता है। तो इस एक को आप लिख सकते हो कुछ भी, two upon two, three upon three, four upon four, five upon five, six upon six, nine upon nine, ए ten upon ten, twelve upon twelve, कुछ भी लिख सकते हो। जैसे मान लो हम यहाँ नाइन अपॉन नाइन लिख लेते हैं इसको, ठीक है। तो ये क्या आएगा, अब इसको मल्टीप्लाई कर दो, माइनस फोर इंटू नाइन, क्या बताया इसमें, माइनस फोर इंटू नाइन, ऊपर वाले आपस में मल्टीप्लाई होंगे और नीचे वाले आपस में, ऐसे गुणा होते हैं, अंश अंश आपस में गुणा होते हैं, हर हर आपस में। तो minus nine four thirty six बटा nine five forty five, clear. और ऐसे ही हम फिर दूसरा, अगर हमने इसको नाइन अपॉन नाइन लिखा है तो नेक्स्ट को भी हमको, ये वाले को भी हमको nine upon two upon three को भी हमको कितने से करना पड़ेगा कि हमारे पास नीचे कितना है, फोर्टी फाइव। हर बराबर करना है हमने, कितने से करना पड़ेगा, यहाँ पे हर फोर्टी फाइव था तो यहाँ पे भी फोर्टी फाइव ही आना चाहिए। ओके, तो अब हम जाते हैं इसके minus two upon three next portion. कैसे लिखेंगे, minus two upon three into one, तो माइनस टू अपॉन थ्री, ये स्टेप सब में सेम आएगा। इंटू वन की जगह अब आप कितने बट्टा कितने लिखोगे, आपके पास फोर्टी फाइव यहाँ है तो ये थ्री का टेबल पढ़ो, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा थ्री, सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, इस तरह से ये फोर्टी फाइव कब आएगा, थ्री टेन ज़ा थर्टी, थ्री ट्वेल्व ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री फोर्टीन ज़ा, अब थ्री फिफ्टीन ज़ा कितना होता है, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो ये फिफ्टीन से जाएगा, ठीक है, कितने से जाएगा, फिफ्टीन से। तो अब इसको मल्टीप्लाई करो, माइनस फिफ्टीन इंटू टू, ऊपर वाले आपस में माइनस मल्टीप्लाई होते हैं विद साइन, नीचे वाले आपस में गुणा ऐसे करते हैं हम, क्लियर। अब देखो इसको मल्टीप्लाई करो तो कितना आया, माइनस तीस बटा पैंतालीस, इजी है ना, माइनस तीस बटा पैंतालीस। अब देखो ऊपर कितना आया था, माइनस छत्तीस बटा पैंतालीस, और ये कितना आया था, माइनस तीस बटा पैंतालीस। ओके, अब क्या क्या आया इसके बीच में, क्या लिखोगे आप, किसके बीच में निकाले हमने ये, minus four upon five and minus two upon three, five rational numbers are, इनके बीच में पांच परिमेय संख्याएं हैं, फाइव रैशनल नंबर्स आर, या जो हिंदी मीडियम वाले हैं वो कैसे लिखेंगे, माइनस चार और पाँच के बीच, माइनस चार बटा पाँच और माइनस दो बटा तीन के बीच में पांच परिमेय संख्याएं हैं, ठीक है, तुल्य परिमेय संख्याएं कहते हैं इनको हम। कौन कौन सी हैं, कौन सी आएगी परिमेय संख्याएं, तो आप लिख देना रैशनल नंबर या परिमेय संख्याएं। कौन कौन सी आई, अब देखो माइनस पैंतीस बटा पैंतालीस से लेकर कहाँ तक आएगी, हमारे पास था माइनस छत्तीस बटा पैंतालीस था यहाँ, ठीक है, एंड यहाँ पे कितना था, माइनस कितना था यहाँ पे, minus thirty upon forty five. तो अब इनके बीच में minus thirty five, minus thirty six upon forty five से आगे minus thirty five upon forty five, उससे आगे minus thirty four upon forty five, उससे आगे minus thirty three upon forty five, उससे आगे minus thirty two upon forty five, फिर आएगा minus thirty one upon forty five, फिर है thirty upon forty five, minus thirty upon forty five.
ठीक है, माइनस का साइन ज़रूर है। अब देखो ये इससे छोटा है, ये इससे छोटा है, ये आपको पहले पिछले वीडियो में बता दिया कौन सा छोटा है, ठीक है। और इसमें हम साइन कैसे लगाते हैं, लेस देन का साइन, जैसे दो मैं बताती हूँ मैं यहाँ, minus thirty six upon forty five is less than minus thirty five upon forty five. जो ये खुला पोर्शन है इसकी जगह इसकी साइड को बड़ा अंक आएगा और जो ये कोना है इसकी साइड को छोटा। अब मैंने कल क्या बताया था, पिछले वीडियोस में क्या बताया है, माइनस पैंतीस जो है वो बड़ा होगा माइनस छत्तीस से, जबकि प्लस का छत्तीस बड़ा है पैंतीस से, लेकिन जब माइनस जुड़ जाता है तो ये रिवर्स हो जाएगा, तो ये छोटा हो जाएगा और ये बड़ा हो जाएगा। क्लियर? तो इस तरह से this was the first question of exercise 9.1। तो आपको ये समझना है, ध्यान से करना है। I think आपको समझ आ चुका होगा।